अस्सलाम वालेकुम, तुम्हारा क्या हाल चाल है यार तुम लोगों का? उम्मीद है कि तुम सब ठीक होगे। तो यार आज हम बात करने वाले हैं WOW mode के बारे में। एक ENCHANTOPIA करके जो है ना WOW mode के अंदर फीचर ऐड हुआ है, उसके डिफरेंट STAGES हैं या कह सकते हो लेवल हैं, जिनको अगर हम पास कर लेते हैं, उनको कंप्लीट कर लेते हैं तो हमें मिलते हैं कुछ कॉइन्स और एक New redeem shop आएगी जिसके अंदर हम ये कॉइन्स वगैरह यूज करके डिफरेंट चीजें निकाल सकते हैं। तो बाकी कुल मिला के यही सब कुछ होने वाला है इस वीडियो के अंदर, आगे डिटेल से बात करते हैं और ये वीडियो आज की बहुत ज्यादा आपके लिए फायदेमंद रहेगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले यार मेरा एक रिक्वेस्ट है, जो जो भी बंदा न्यू है इस चैनल पे, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम इस तरह की चीजें करते रहते हैं ताकि आप कोई भी चीज मिस ना करो। तो चलो आज की वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपको दिखाता हूँ STAGES, और ये डिफरेंट STAGES हैं हमारे पास ENCHANTOPIA की। अब डिफरेंट STAGES से मुराद इसमें कुछ ईजी हैं, कुछ नॉर्मल हैं, कुछ हार्ड हैं, और अगर हम ये कंप्लीट करते हैं ना तो हमें ये ऊपर कॉइन्स मिलेंगे, और ये कंप्लीट करना कुछ इसमें से काफ़ी ईजी हैं और कुछ जो है ना वो डिफिकल्ट हैं। तो इसलिए मैंने सोचा है कि हम हर स्टेज पे एक वीडियो बनाएंगे, मतलब ये ईजी वाली की भी वीडियो बना देंगे, नॉर्मल वाले की भी, और इसके बाद हार्ड वाले की भी, ताकि आपको किसी किस्म की कोई टेंशन ना रहे और आप हर स्टेज को एक इजीली वीडियो देखो, जो मैं जैसा करूँ आप वैसा करना और आपकी ये स्टेज कंप्लीट हो जाएगी। आपको जो कॉइन मिलेंगे उससे आप ये सूट भी रिडीम कर सकते हो, हो सकता है कि ये भी हमें रिडीम सेक्शन के अंदर देखने को मिल जाए। अब रिडीम शॉप आएगी, जैसे कि हमारे पास 3.2 अपडेट के अंदर ये पॉपुलैरिटी वाली आ रही है ना कि हमें ये सारे रिवॉर्ड्स वापस मिल रहे हैं, कुछ इसी तरह की आपके पास जो है ना वो रिडीम शॉप आएगी, या फिर आप कह सकते हो कि उसके अंदर डिफरेंट मिथिक्स भी आ सकते हैं। जैसे हमारे पास ये मिथिक फोर्ज है ना, तो उसके अंदर डिफरेंट चीज़ें हैं, तो कुछ इससे मिलती जुलती हमारे पास रिडीम शॉप आ सकती है जिसमें आप जो है ना डिफरेंट चीज़ें निकाल सकते हो। तो अगर हम ENCHANTOPIA की सारी STAGES को कंप्लीट कर लेते हैं ना तो हमें 3000 सिक्के मिलेंगे। अब वो लेने कैसे, आपने सबसे पहले यहाँ पे आ जाना और WOW mode के अंदर चले जाना। यहाँ पे आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो आपको ENCHANTOPIA का फीचर देखने को मिल जाएगा अगर आपके पास वाओ एक्सेस है तो। इसके बाद क्या होगा कि ये सीधा आपको ले जाएगा ENCHANTOPIA के अंदर, और ये एक तरह से कह लो कि चीयर पार्क जैसा ही है सब कुछ। जैसे आप चीयर पार्क के अंदर जाके मजे कर सकते हो ना, वैसे आप यहाँ पे भी आके फन कर सकते हो, लेकिन ये उससे थोड़ा सा कह लो कि अपग्रेड चीज है, थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक है। तो यहाँ से देख लो सारा नज़ारा आप, ये कुछ इस तरह का व्यू आपको मिलेगा जब आप इसके अंदर एंटर हो जाते हो। लेकिन हमने वापस चला जाना भाई, ये सामने जो ब्लू सा डब्बा है ना इसके अंदर, और यहाँ पे आके व्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखो आप डिफरेंट STAGES आ जाती हैं, ठीक है। ये एक तरह से क्रिएटर प्रोग्रेस कैंप है, यहाँ पे आपको ये एडिटिंग करना सिखाते हैं, मतलब आपको WOW mode की ट्रेनिंग देते हैं, ठीक है। अगर आप वो ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हो सही तरीके से तो फिर आपने जो स्टेज कंप्लीट की होगी ना उस हिसाब से आपको सिक्के मिल जाएंगे। अगर आपने इजी किया होगा तो आपको 500 सिक्के, नॉर्मल जो STAGES दो कंप्लीट किए होंगे उन पे भी 500-500, और एक हार्ड है उस पे आपको जो है ना एक पे 500 मिलेगी और दूसरा जो लास्ट वाला उस पे आपको 1000 मिलेगा सिक्का। तो इस तरह से आपको यहाँ से कॉइन मिलेंगे। अब इस पे मैं ना 5 वीडियोस बना दूंगा, वो आप देख लेना, आपका ये मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह और आपके ये सारे मिशंस कंप्लीट हो जाएंगे। अब जो सबसे पहली स्टेज है ना ईजी जो ओपन है, इसको खेलते हैं तो इसके अंदर हो जाते हैं एंटर और हमें यहाँ से 500 सिक्का मिलेगा। तो इसमें एंटर होने के बाद कुछ इस तरह का सीन रहेगा। हमने वो जो सामने ग्रीन पॉइंट है ना, हमने वहां पे जाना है और वहां पे जाने के लिए ये जो सामने आपको ये ब्रिज नजर आ रही है ना, ये इनकम्प्लीट है और हमने इसको कंप्लीट करना है कि हम इसके ऊपर से जाके वो ग्रीन पॉइंट तक चले जाएं। तो ये एक आपको फ्लोर सी मिलेगी, इसको आपने इस तरह से लगा देना है कि आप इस ब्रिज से नीचे ना गिरो। जब ब्रिज कंप्लीट हो जाएगी तो ऊपर की तरफ ये जो वेरीफाई है उस पर क्लिक करना और यहाँ से आपने वो सामने ग्रीन पॉइंट के ऊपर चला जाना है। इजीली आपका ये पहला स्टेज कंप्लीट हो जाएगा। ऊपर देखो टू बाय फाइव लिखा हुआ है, सही है। इसके बाद सेकंड स्टेज आ जाती है और इस दफा जो ग्रीन पॉइंट है वो थोड़ा सा और आगे चला गया है, तो हमने उस तक जाना है और उस तक जाने के लिए जॉयस्टिक के पास देखें आपको ये छोटा सा ऑब्जेक्ट नजर आ जाएगा। भाई इसको आपने इस तरह से लगाना है कि आप जो है ना वो सामने ग्रीन पॉइंट तक चले जाओ। अब मैं यहाँ पे जैसे लगा रहा हूँ आप भी वैसे लगा लेना, ये बहुत ही सिंपल है। आपने पहला यहाँ पे लगा देना है, ठीक है, यहाँ से आप चढ़ के ऊपर जा सकते हो, ठीक है। इसी तरह से आपने जो है ना सेकंड जो है वो यहाँ पे लगा देना है, ठीक है, ताकि जब आप वेरीफाई पे क्लिक करो ना तो आपने सिर्फ यहाँ से क्रॉस करना और आपने ग्रीन पॉइंट पे जाना है। ये खैर लगाने की जरूरत नहीं थी थर्ड, लेकिन मैंने फिर भी लगा दिया ताकि ईजी रह जाए आपको समझाने के लिए। इसके बाद वेरीफाई पे आपने जस्ट सिंपली क्लिक करना है, आपके वो सारे ब्लॉक्स लग चुके हैं, अब आप ईजिली वहां पे जा सकते हो। इसके बाद क्या करना है, फिर से वैसे ही भाई आप जब वो गो का आ जाएगा ऑप्शन, आपने इस तरह से नीचे जाना है, ठीक है, इस तरह से ऊपर। अब देखो मैंने जैसे लगाया ना, ये बिल्कुल इजी है, इस तरह से आप लगा लेना, आपका जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। देखो हमारी थर्ड स्टेज कंप्लीट हो गई है। अब हमने करनी है फोर्थ स्टेज को कंप्लीट। तो वो ग्रीन पॉइंट वापस आ चुका है और इस दफा हमें सिर्फ मिला है ये लकड़ी का एक टुकड़ा। अब इसको हमने बड़ा करके ना कुछ इस तरह से यूज करना है कि हम वो सामने वाले ग्रीन पॉइंट के ऊपर चले जाएं। तो इसको क्लिक करेंगे तो इससे इसका साइज बड़ा छोटा हो जाएगा। अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो इसको आप जो है ना ऊपर नीचे कर सकते हो, ठीक है। तो आपने जो है ना वो नॉर्मली रख लेना उधर जहां पे आपको लगे कि बिल्कुल इजी है, या जैसे मैं कर रहा हूँ आप भी सिंपल इसी तरह से करना। और इस तरह से आपने लकड़ी का टुकड़ा लगा के, ठीक है जी, उसके बाद वेरीफाई कर देना। अब देखो मैंने इसको इतना बड़ा कर दिया है कि इस पे अगर मैं जाके इस तरह से क्लाइंब करता हूँ ना तो ये इसका जो कोना है वो सीधा यहाँ पे लगा और आप यहाँ पे आ जाते हो इजी। हमारा चौथा राउंड कंप्लीट हुआ। अब करते हैं पांचवा राउंड और इसके अंदर जो है ना ये एक जंपर लगा हुआ है, ठीक है। इस जंपर को जो है ना हमने इस तरह से एडजस्ट करना है कि हम अगर इस पे जंप करें तो हम वो ग्रीन पॉइंट के पास इजी पहुंच जाए। तो यहाँ मैं, मैं पंगे ले रहा था और मैंने मोमेंटम को फुल कर दिया था। अब इसको फुल करते हो ना तो इससे आपका जंप बहुत हाई हो जाता है, तो आपने इसको बिल्कुल कम रखना है, ठीक है। दो दो पॉइंट पे आप कर लेना और इसके बाद जो है ना इस पे जाके आपने जंप कर देना है। अब मैंने इसकी इतनी ज़्यादा स्पीड बढ़ाई है, अब देखना, अब चेक करना, मैं यहाँ पे पंगे ले रहा था, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, लो फिर गोरी आसमान की ऊंचाइयों में ऊपर फुल कोहरा ही कोहरा।
चस आ गई है कि नहीं? अच्छा अब यहाँ से मैं गिरा हूँ ना तो मेरा पॉइंट था जो ग्रीन में उस पर ही जा रहा था, यहाँ पे गिर के मैं मर गया लेकिन मेरा पॉइंट कंप्लीट हो गया ये, ठीक है। मैं बिल्कुल ग्रीन दायरे में आके गिरा, इसलिए उसका मोमेंटम कम रखना। तो पांचवी स्टेज के अंदर दो पॉइंट्स थे, एक हमने क्लियर कर लिया जंपिंग वाला, अब ये सेकंड आ गया। इसके अंदर हमने ये दो डिवाइसेस है ना, इनको एक दूसरे के साथ अटैच करना। यहाँ जब आ जाओगे ये सामने स्क्रू ड्राइवर पे क्लिक करना, कुछ इस तरह से शो होगा। और ये जो दो तीर है ना, ऊपर वाले के आपने फाइव पॉइंट कर लेने हैं, नीचे वाले के फोर कर देने हैं। उसके बाद थर्ड ऑप्शन पे आपने आ जाना है और यहाँ पे ऊपर वाले के ऊपर ऐड पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे जो वुडन मूविंग प्लेटफॉर्म है आपने उस पर क्लिक करना है और नेक्स्ट कर देना। तो नेक्स्ट करने के बाद आपके पास कुछ ये ऑप्शन आएंगे, तो आपने स्टार्ट मूविंग पे चला जाना है और आपने इसको कर देना है ऐड। और जैसे ही आप ऐड कर लोगे तो इसको सेव कर लेना। सेव करने के बाद जो है ना आप जो है ऊपर वाला है इसको चाहे छः पे भी कर लो, इसका इतना फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसके बाद आपने सेव करके वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना और आपका लास्ट राउंड जो है ना वो भी स्टार्ट हो जाएगा। तो सिंपली फिर आपने क्या करना है, यहाँ से आपने जाना है और वो जो सामने वुडन लिफ्ट है उस पर आपने जाके चढ़ना है और ये साइड पे आके ना ये कोने में यहाँ पे खड़ा हो जाना है और ये चलने लग जाएगी और आपने यहाँ पे आ जाना है। और इस तरह से हमारी ये सारी STAGES कंप्लीट हो चुकी हैं और हमें जो है ना 500 कॉइन और 50 एजी करेंसी भी मिल गई है। तो इसी के साथ हमारा पहला राउंड या पहली स्टेज या पहला लेवल आप कह सकते हो कि वो कंप्लीट हो चुका है। रिटर्न टू ENCHANTOPIA करने के बाद भैया आप वापस वहां पे ही आ जाओगे और व्यू करोगे तो ये देखो पहला हमारा कंप्लीट हो चुका है और दूसरा हमारा जो है ना स्काई हाइट्स ये इनेबल हो चुका है। तो अब कल हमारी वीडियो इस पे आएगी, आज वाला जो है ना आप कर लो इजी होके, सेकंड हम जो है ना वो कल करेंगे। इसी के साथ हमारा देखो 500 कॉइन जो है ना वो बन चुका है। इसी तरह से हम बाकी STAGES को भी कंप्लीट करेंगे, पांच वीडियोस बना दूंगा, उनको देख लेना आप, इजी आपका जो है ना ये सब कुछ हो जाएगा और हमारे जो पॉइंट्स बन जाएंगे ना वो हम कल को यूज़ कर सकेंगे। तो आज ये वीडियो थी, होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और बहुत ही ईजी होके बहुत ही स्लो स्लो मैंने हर चीज़ आपको समझाई है ताकि आपको हर चीज़ समझ आ जाए। चलो आज के लिए इतना, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक बहुत सारा ख्याल रखो। है वीडियो बहुत लंबी होगी, तक ओके, फिर अल्लाह दे हवाले।